चैट जीपीटी का इस्तेमाल तो हम सभी ने किया हुआ है, लेकिन अगर मैं आप लोगों से कहूँ कि एक ऐसा बॉट बनाओ जो कि आपकी गिवन नॉलेज बेस पर काम करे, यानी कि आपके पास कुछ डेटा है उस पर ट्रेन हो, तो आप लोग किस तरह से बनाओगे? वेल, आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं एक इसी तरह के प्लेटफॉर्म के बारे में जो कि आपको बहुत ही आसानी से इस तरह के चैट बॉट्स बनाने में मदद करेगा। फिर उन चैट बॉट्स को आप अपनी वेबसाइट्स वगैरह पर भी लगा सकते हो। सबसे बढ़िया चीज जो कि मुझे इस प्लेटफॉर्म की लगी वो ये थी कि बॉट बनाना एकदम आसान है। आप लोग कुछ इस तरह के काम कर सकते हो कि यार आपने एक वेबसाइट दे दी, आप इस बॉट से कह सकते हो भाई इस वेबसाइट में कोई भी इन्फो है तो मुझे चाहिए मेरे क्वेश्चन का आंसर, और वो उस नॉलेज बेस के हिसाब से आपको क्वेश्चन का आंसर पुल करके दे देगा। फिर हम ऐसा भी कॉन्फ़िगर कर सकते हैं कि अगर आपके बॉट को आंसर नहीं मिला तो वो चैट जीपीटी से जाकर पूछेगा और आपको फाइनली जो आप चाहते हो वो मिल जाएगा। हम इसमें बहुत तरह के एडिशनल एलिमेंट्स भी ऐड कर सकते हैं, जैसे हम ऑडियो ऐड कर सकते हैं, हम लोग वीडियो ऐड कर सकते हैं, यानी कि अगर मान लो कि आप चाहते हो कि एक आंसर नहीं है और एक ऑडियो प्ले करना चाहते हो इंग्लिश में कि यार this answer is not found, let's move to ChatGPT, इस तरह की चीजें आप लोगों को वहां पर देखने को मिल जाएंगी। हम लोग एक्सप्लोर करते हैं इस चैट बॉट को, आप लोगों को दिखाऊंगा किस तरह से साइन अप करना है, एक बेसिक बॉट किस तरह से बनाया जाता है, और फिर उसके बाद अगर आप अपने नॉलेज बेस पर एडवांस बॉट बनाना चाहते हो वो किस तरह से बनाओगे। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, let's get started. So guys, जैसे कि आप लोग देख सकते हो मैं आ चुका हूँ अपनी कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर और डिस्क्रिप्शन में मैंने आप लोगों को एक लिंक दिया हुआ है जिसको क्लिक करके आप लोग यहाँ पर पहुंचोगे और Botpress डॉट कॉम जो है खुल जाएगा। इसे आप लोग यूज करके चैट बॉट बना सकते हो। Let us से आपके पास अपना कोई डेटा है, एक नॉलेज बेस है आपके पास, काफी बड़ा डेटा है, आपका प्रोप्राइटरी डेटा है, उस डेटा को आप चैट जीपीटी को देकर हमेशा क्वेश्चन आंसर नहीं पूछ सकते। मैं आपको बताता हूँ क्यों। Let us हम एक वेबसाइट की बात करते हैं N D T V dot com. मैं आप लोगों को N D T V dot com, अगर आप लोगों ने, अ, एन डी टी वी के बारे में सुना हो तो आपको पता होगा। अगर मैंने यहाँ पर लिखा site N D T V dot com, आप देख रहे हो कितने रिजल्ट्स आ गए यहाँ पर। इतने सारे वेब पेजेस का डेटा आप स्टोर करके उसके बाद कभी नहीं देना चाहोगे आप चैट जीपीटी को। क्यों नहीं देना चाहोगे? क्योंकि यार आप लोग अगर दोगे इस तरह से डेटा तो बहुत टाइम लग जाएगा, प्लस चैट जीपीटी की लिमिट्स होती हैं, अपनी टोकन्स की लिमिट होती है, कभी आपका डेटा पूरा नहीं लेगा वो। तो आपको क्या करना है कि आप Botpress पे एक बॉट ट्रेन कर सकते हो। आप लोग कह सकते हो कि मेरे नॉलेज बेस में डाल दो N D T V dot com को, और N D T V dot com आपके नॉलेज बेस में डाल दिया जाएगा। फिर आप क्वेश्चन पूछ सकते हो, आपके क्वेश्चन का जवाब अगर नहीं हुआ तो आप अपने बॉट को ऐसे कॉन्फ़िगर कर सकते हो कि यार अगर क्वेश्चन का आंसर नहीं है चैट जीपीटी से पूछो, चैट जीपीटी बताएगा। तो चलो यार कंटिन्यू विद गूगल करते हैं, साइन अप करते हैं, और साइन अप प्रोसेस एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड है। Let's continue with Google. आप लोग चाहो तो कंटिन्यू विद गिटहब भी कर सकते हो, मैं कंटिन्यू विद गिटहब ही करता हूँ, ठीक है, जस्ट सो that easy हो जाए। और यहाँ पर मैं ऑथराइज करूंगा Botpress को, app dot Botpress dot cloud पर आप लोग रीडायरेक्ट हो जाएंगे और ये सारे आपके बॉट्स हैं जो कि आप बना सकते हो क्लिक करके। आप जितने भी बॉट्स बनाओगे वो आपको यहाँ पर शो होंगे, लेकिन मैं यहाँ पर प्लस पर क्लिक करके एक नया बॉट बना लेता हूँ। और प्लस पर क्लिक करने के बाद मैं इसको एडिट करना शुरू करूंगा अपने बॉट को ही। मैं पहला बॉट है वो बनाऊंगा और पहला बॉट मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप लोग ये वाला बॉट बनाओ, लर्न Botpress. इससे आप लोगों को Botpress सीखने को मिलेगा। यूज़ टेम्पलेट पर आप क्लिक करोगे तो Botpress खुद आपको Botpress सिखाएगा कि किस तरह से काम करता है। तो ये यूज़ टेम्पलेट में मैंने क्लिक किया है एंड फाइनली मैं यहाँ पर आ चुका हूँ। मैं अभी इस बॉट के साथ खिलवाड़ नहीं करना चाहूँगा, मैं इसे बंद करूँगा और मैं चाहूँ तो अपने बॉट को रीनेम वगैरह भी कर सकता हूँ। मैं एक नया बॉट बनाऊँगा, ठीक है। अब मैं कोई सी भी टेम्पलेट यूज़ करके बॉट बना सकता हूँ। तो यहाँ पर मैं एडिट पर क्लिक करूँगा और इसके बाद मेरी जो बाकी दो टेम्पलेट्स हैं वो भी अनलॉक हो जाएंगी। आपको जो पहला बॉट बनाना है वो बॉट आपको यही वाला बनाना होगा, लर्न Botpress वाला। आप लोग ये दोनों नहीं बना पाओगे क्योंकि Botpress चाहता है कि आप सीखो पहले उसको फिर बॉट्स बनाओ। तो मैं अब स्टार्ट फ्रॉम स्क्रैच कर सकता हूँ। वैसे इनके पास बहुत सारी टेम्पलेट्स अवेलेबल हैं, जैसे कि मैसेंजर का आप बॉट बनाना चाहते हो, मैं यूज़ टेम्पलेट पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे कि आप लोग मैसेंजर का बॉट बनाना चाहते हो या फिर लेटर से आप Instagram से रिलेटेड कोई बॉट बनाना चाहते हो, वो सारी चीज़ें आप लोग कर सकते हो। लेकिन इस वीडियो में मैं आप लोगों को बेसिक्स बताऊंगा और एक बहुत ही यूजफुल बॉट आप लोगों को बनाकर दिखाऊंगा। यूज़ केस सुन लो क्या है। यूज़ केस ये है कि मेरे पास एक वेबसाइट है N D T V dot com, जिससे मैं खबरें पढ़ता हूँ। आप हो सकता है किसी और से पढ़ते हो, बहुत सारी है, टाइम्स ऑफ इंडिया है और रिपब्लिक है और, और भी बहुत सारे न्यूज़ चैनल्स हैं यार। कोई सा भी उठा के आप एक बेसिक जो खबर क्या चल रहा है ये देखना चाहते हो अगर, तो आप एक वेबसाइट पर जा सकते हो। और उस वेबसाइट पर अब आप लोग एक बार चले गए तो आपके पास एक ऑप्शन तो ये है कि आप सारी खबरों को पढ़ते रहो, डेफिनेटली उसका कोई रिप्लेसमेंट मैं नहीं बता रहा हूँ आपको। लेट से मैं ये जानना चाहता हूँ कि यार जवान मूवी ने कितने पैसे कमाए, चैट जीपीटी तो बता नहीं पाएगा क्योंकि ये तो खबर है। तो मुझे एनडीटीवी से पूछना है एक तरह से, मुझे एनडीटीवी पे ट्रेन करना है एंड मैं इतनी हैसल भी नहीं लेना चाहता यार, कौन इतना टाइम लगा के एनडीटीवी का चैटबॉट ट्रेन करे कोड वोड लिख के। तो आप आओ Botpress पे, आप यहाँ पर क्या करो कि स्टार्ट करो और यहाँ पर देखो मैं जूम कर रहा हूँ, स्क्रॉल करके आप जूम कर सकते हो और इस तरह से पैन कर सकते हो। अब देखो यहाँ पर लिखा है this bot is empty, please add knowledge in the default knowledge base और कार्ड्स इन द नोट। तो मैं क्या करूँगा, इस नोट को डिलीट ही कर दूंगा, ठीक है। मैंने इस पर क्लिक किया एंड डिलीट की दवाई एंड कंफर्म कर दिया, डिलीट हो गया। अब एक स्टार्ट पॉइंट है, एक एंड पॉइंट है, बात ध्यान से सुनना आप लोग। आप राइट क्लिक करो, स्टैंडर्ड नोट पर क्लिक करो, एक नया कार्ड ऐड करो। कार्ड को ऐड करने के बाद मैं यहाँ पर चूज करूंगा रॉ इनपुट। तो आप लोग यहाँ पर रॉ लिखें और रॉ इनपुट को सेलेक्ट कर लें और आप यहाँ पर देख सकते हो कि रॉ इनपुट मैंने सेलेक्ट कर लिया है, ठीक है। तो जैसे ही मैंने रॉ इनपुट यहाँ सेलेक्ट कर लिया, मैं कहूँगा स्टार्ट करो। फिर उसके बाद रॉ इनपुट जो है वो देगा यूज़र, यानी कि यूज़र कुछ भी आंसर देगा। मैं पूछता हूँ यूज़र से what do you want, what do you want to ask, और इसके बाद जो आउटपुट है वो मैं यहाँ पर दे देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अभी क्या करूँगा कि इस बॉट को स्टार्ट करूँगा। यहाँ पर आप क्लिक करके न्यू कन्वर्सेशन स्टार्ट कर सकते हैं और मैं इससे पूछूंगा हे how are you, ठीक है। एक बहुत ही बेसिक सी बात पूछी है मैंने इससे, ठीक है। तो ये कुछ बता नहीं पाएगा, ठीक है। What do you want to ask, मैंने शायद यहाँ पर क्वेश्चन में व्हाट डू यू वांट थोड़ी स्पेसिंग गलत कर दी है, ठीक कर देते हैं इसको। अभी मुझसे पूछा what do you want to ask, मैं कहूँगा हाउ आर यू, ठीक है, और ये एंड हो जाएगा इसके बाद, कुछ भी नहीं हुआ, ठीक है। कुल मिलाकर बात ये हुआ कि एंड हो गया वर्कफ्लो, आपके बॉट ने कुछ किया ही नहीं। तो अगर आप चाहते हो आपका बॉट कुछ करे तो आप यहाँ पर रॉ इनपुट पर क्लिक करो और आपको ये दिख रहा है यहाँ पर कार्ड पर क्लिक करके इनेबल नॉलेज आंसरिंग को आप चेक कर दो। इससे क्या होगा कि आप एक नॉलेज बेस ऐड कर पाओगे, ठीक है। तो मैं एक नॉलेज बेस ऐड करूंगा यहाँ पर, इसके लिए मैं यहाँ पर डिफ़ॉल्ट नॉलेज बेस पर क्लिक करूंगा और आप चाहो तो एक नया नॉलेज बेस भी ऐड कर सकते हो। तो मैं क्लिक करूंगा यहाँ पर नॉलेज बेस में, और आप चाहो तो इसी डिफ़ॉल्ट नॉलेज बेस में ऐड करते रहो चीज़ें, नहीं तो आप एक नया नॉलेज बेस भी बना सकते हो इस बुक पर क्लिक करके। तो आप कितने भी मन चाहे नॉलेज बेस क्रिएट और डिलीट कर सकते हो। मैं डिफ़ॉल्ट नॉलेज बेस ही यूज़ करूँगा। मैं एक काम करता हूँ, एक नया नॉलेज बेस बनाता हूँ, इसका नाम मैं रखता हूँ हैरी, ठीक है। ये हैरी ने दिया है डेटा, इसको वो है। नॉलेज बेस में आप क्या क्या ऐड कर सकते हो, वेब पेजेस ऐड कर सकते हो, वेब सर्च ऐड कर सकते हो, आप टेक्स्ट डॉक्यूमेंट्स ऐड कर सकते हो। तो मैं एक काम कर सकता हूँ यहाँ पर, आ, मैं डॉक्यूमेंट्स पर जाता हूँ, ऐड डॉक्यूमेंट करूँगा, यहाँ पर मैं किसी भी तरह की P D F, H T M L, T X T drag कर सकता हूँ। मेरे पास एक jaw dot T X T करके फाइल है, मैं आप लोग को दिखाता हूँ ये फाइल क्या है। मैं इसको ओपन करके दिखाता हूँ आप लोगों को। इसको मैं सेलेक्ट कर लूँगा। जॉ डॉट टी एक्स टी में मैंने लिखा है Jawan's music was given by Harry's father who is a very nice person, his favourite fruit is watermelon. मैंने बहुत ही रैंडम सी बात लिखी है, ठीक है। और मैं इसको बंद करूँगा और मैं कंफर्म कर दूंगा ये जो डॉक्यूमेंट है जॉ डॉट टी एक्स टी वो अपलोड हो जाएगा। याद रखना हैरी के पापा का फेवरेट फ्रूट वाटरमेलन है, ठीक है। तो मैं मैंने यहाँ पर लिख दिया। फिर मैं नॉलेज बेस पर क्लिक करूँगा, मैं यहाँ पर टेक्स्ट डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट्स, बहुत सारी चीज़ें ऐड कर सकता हूँ, ठीक है। तो मैं ऐड डॉक्यूमेंट पर क्लिक करके कुछ भी यहाँ पर ऐड कर सकता हूँ, नहीं तो मैं एक चीज़ और कर सकता हूँ, मैं यहाँ पर इस नॉलेज सोर्स को डिलीट भी कर सकता हूँ, डिसेबल भी कर सकता हूँ, डिलीट भी कर सकता हूँ। डिसेबल का मतलब है कि टेम्परेरीली अगर मैं इसको डिसेबल करना चाहता हूँ, प्लस नॉलेज बेस पर क्लिक करूँगा और एक टेक्स्ट डॉक्यूमेंट पर क्लिक करके मैं यहाँ पर टाइप कर सकता हूँ Harry's best friend is Rohan, ठीक है। मान लो मैंने ये लिखा, ठीक है। ये लिखने के बाद मैं क्या करूँगा कि ये जो मेरा यहाँ पर डेटा है ये मेरा नॉलेज बेस बन चुका है। अब मैं आप लोग को एक चीज़ दिखाता हूँ। मैं वापस से बॉट पे जाऊँगा या मेन पर क्लिक करके एक नई कन्वर्सेशन स्टार्ट करूँगा और इससे पूछूंगा who is Harry's best friend. एक बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन मेरे नॉलेज बेस में से, देखते हैं ये बता पाता है कि नहीं। और यहाँ पर इसने बता दिया Harry's best friend is Rohan, और कहाँ से आया ये भी बताया इसने। देखो वन लिखा हुआ है, इसने कहा कि भाई तुम्हारा ये जो रिच टेक्स्ट जो कि तुमने दिया था उसमें लिखा है कि Harry's best friend is Rohan, ठीक है। सो चलो यार ये सारी चीज़ें तो हमने कर ली। अब मैं जो करने वाला हूँ ना वो बड़े कमाल की चीज़ है। एक चीज़ आप लोग को दिखाता हूँ जस्ट चेक कराने के लिए कि ये अभी ये चीज़ नहीं बता पा रहा है। आप अगर यहाँ पर लिखते हो how much did Jawan earn, ठीक है। मैंने एक बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन पूछा कि भाई जवान ने कितने पैसे कमाए। अब देखो ये नहीं बता पाएगा, ये कहेगा कि भाई नो वैलिड आंसर फाउंड, आपने जो नॉलेज बेस दिया है उसमें कुछ भी नहीं है इससे रिलेटेड। तो अब ये क्या करेगा, एंड कर देगा। लेकिन अब देखो मैं आप लोग को दिखाता हूँ कि अगर मैं आ जाऊँ अपने नॉलेज बेस में, जो कि हैरी है, ये वाला जो नॉलेज बेस है, इसमें मैं एक नॉलेज बेस डालूँ, वेब पेजेस डालूँ, ऐड पेजेस करके ऐड फ्रॉम यूआरएल डालूँ और यहाँ पर मैं लिख दूँ H T T P S W W W dot N D T V dot com और मैंने कंफर्म कर दिया और आप यहाँ पर देखो कि इसने इसको इंडेक्स कर लिया है। अब देखो यार, मैंने ये जो न्यूज़ आर्टिकल था इसको कॉपी करके यहाँ पर डाल दिया है, ठीक है, और ये इंडेक्स भी हो गया है, इसको मैं क्लोज करूँगा अभी यहाँ पर। और अब आप लोग देखना, मैं यहाँ पर पूछूंगा कि मेन में मैं आऊँगा और यहाँ देखूंगा कौन से क्वेश्चन का आंसर हो रखा है। As a producer, who is producer, who is producer of Jawan, तो मैंने यहाँ पर लिखा who is producer of Jawan, और आप लोग यहाँ पर देखना कि जैसे मैं लिखूंगा who is producer of Jawan, और यहाँ पर आ गया कि producer of movie Jawan is Shahrukh Khan. आप देखो यहाँ पर इसने यहाँ से ये जो वन लिखा हुआ है यहाँ से नॉलेज मिली इसको, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग मल्टीपल पेजेस ऐड कर सकते हो और ये जितनी भी पेजेस को पार्स करेगा, अब जैसे N D T V dot com है, बहुत इनॉर्मस है, आप स्पेसिफिक पेजेस को डाल दो और वो पार्स हो जाएंगे आपकी नॉलेज बेस में। तो अगर मैं यहाँ पर पूरा डोमेन डालता हूँ तो इसने कुछ ही पेजेस पार्स किए जो कि यहाँ पर दिखा रहा है। सारे पेजेस पार्स करना नामुमकिन है क्योंकि मिलियंस ऑफ पेजेस हैं, ठीक है। बट अगेन जो जो आप चाहते हो उनका लिंक दे सकते हो और उनको पार्स करा सकते हो, और यहाँ पर आप जितने मन चाहे पेजेस ऐड कर सकते हो। अगर कोई जानकारी आपके पास लेटेस्ट से, अ, टुकड़ों में है, ठीक है, मेरे कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि, कि कोई जानकारी एक डॉक्यूमेंट में है, कोई जानकारी किसी डॉक्यूमेंट में, आप अपने बिजनेस डॉक्यूमेंट्स पकड़ा दो इसको, अपने बिजनेस के बारे में क्वेश्चंस पूछो, इससे ही आपको बताएगा कैसे एनालाइज करना है। तो मान लो आपके पास कोई डेटा है अपने बिजनेस से रिलेटेड, चाहे आपका कोई छोटा सा बिजनेस भी क्यों ना हो, चाहे आपकी कोई शॉप हो छोटी सी, उसका डेटा है, पकड़ा दो इसको और क्वेश्चंस पूछो इससे कि भाई मैं कैसे इंप्रूव कर सकता हूँ, कौन से प्रोडक्ट्स बेचूँ कि ज़्यादा मेरी बिक्री हो, कैसे मैं अपने बिजनेस को एक्सपैंड कर सकता हूँ, स्काई इज़ द लिमिट, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई यहाँ पर। अब मान लो कि इसको किसी क्वेश्चन का आंसर नहीं मिला, ठीक है, जैसे मान लो मैं इससे पूछूँ how did, how did planet earth came into existence, ठीक है, मैंने इससे पूछा है, नहीं बता पाएगा ये क्योंकि है ही नहीं इसके पास नॉलेज। देखो नो वैलिड आंसर फाउंड आ गया। तो अगर मैं चाहता हूँ कि यार चैट जीपीटी बता दे, तो मैं क्या करूँगा, एक नया स्टैंडर्ड नोड ऐड करूँगा, ध्यान से स्टेप बाय स्टेप समझना, एक कार्ड ऐड करूँगा और यहाँ पर मैं एआई लिखूंगा और यहाँ पर एआई जनरेटेड टेक्स्ट लिखूंगा, ठीक है। एआई जनरेटेड टेक्स्ट मैंने यहाँ पर लिखा, इसके बाद मैं एक और कार्ड लिखूंगा, यहाँ पर मैं एक और कार्ड लगाऊंगा यहाँ पर, और ये जो एआई जनरेटेड टेक्स्ट है इसके बाद मैं एक सिंपल सा जो टेक्स्ट है वो डाल दूंगा। तो एक टेक्स्ट मैं यहाँ पर डाल देता हूँ और इसके बाद मैं क्या करूँगा कि जो इसका इनपुट है वो यहाँ पर आएगा, ये, ये कार्ड इससे लिंक करूँगा और ये कार्ड मैं इससे लिंक करूँगा, ठीक है, एंड से। तो ये यहाँ पर आएगा। स्टैंडर्ड इनपुट सबसे पहले नॉलेज बेस में ढूंढेगा, नॉलेज बेस में अगर नहीं मिला तो ये यहाँ पर आ जाएगा। और ये स्टैंडर्ड टू वाला जो ये है मेरा, इसमें ये दोनों रेड इसलिए दिख रहे हैं क्योंकि मुझे प्रॉम्प्ट देना पड़ेगा। अब देखो जब रॉ इनपुट यहाँ पर है, मेरी बात को ध्यान से समझना भी यहाँ पर, जब रॉ इनपुट यहाँ पर है, जो भी यूज़र आपका इनपुट करेगा उसको आप एक वेरिएबल में स्टोर कर सकते हो। तो मैं उसको एक वेरिएबल में स्टोर करूँगा, इसका नाम मैं रख दूंगा हैरी इनपुट, और मैं इस वेरिएबल को क्रिएट कर दूंगा। ये हैरी इनपुट में सेव हो गया। अब मैं कहूँगा कि जो मेरा ए आई जनरेटेड टेक्स्ट है ना, वो यहाँ पर हैरी इनपुट जो है वो लेगा एज एन इनपुट, और आउटपुट क्या करेगा, मैं कहूँगा कि जो आउटपुट करेगा उसका नाम होगा हैरी आउटपुट, ठीक है। ये मैंने एक वेरिएबल क्रिएट कर दिया, तो ये हैरी आउटपुट में सेव कर देगा अपने एआई वाले आउटपुट को। और ये जो टेक्स्ट होगा जो कि मैसेज टू सेंड है, जो कि बॉट बोलेगा, वो क्या होगा, हैरी आउटपुट, ठीक है। तो मैंने एट द रेट लिखा, हैरी आउटपुट सेलेक्ट कर लिया, एंड दैट्स इट। अब देखते हैं, मैं इससे पूछता हूँ how did planet earth came into existence. एक नई कन्वर्सेशन स्टार्ट करते हैं और इससे यही सवाल पूछते हैं। तो मैंने इससे ये सवाल पूछा, सबसे पहले ये नॉलेज बेस में ढूंढेगा, नॉलेज बेस में हो सकता है इसको ना मिले, और इनफैक्ट नहीं मिलेगा इसको नॉलेज बेस में। और इसके बाद जैसे ही नॉलेज बेस में नहीं मिलेगा ये आगे बढ़ेगा और ए आई जनरेटेड टेक्स्ट में जो इनपुट है ये जाएगा, हैरी इनपुट जो है, ठीक है। तो I guess मैंने अभी जस्ट स्टार्ट किया है। आ, पहले मुझे एक हाई से स्टार्ट करना चाहिए कन्वर्सेशन को, उसके बाद जो है हम इससे इस तरह के सवाल पूछ सकते हैं। नो वैलिड आंसर फाउंड। अब ए आई टास्क रन हो गया और आप देखना कि जो ए आई है वो बता देगा इसके बारे में। लेट्स वेट. और ये देखो, origin of planet Earth is a fascinating subject that has intrigued scientists and philosophers for centuries. पूरी चीज़ इसने मुझे बता दी, यानी कि एआई भी कनेक्टेड है इससे, ठीक है। तो यहाँ पर जो समरी है वो इसने बता दी कि भाई ऐसे ऐसे आपका काम हो गया, ठीक है। तो मैं इसको ऑटो क्लोज कर दूंगा और आप लोग इससे कितने भी मनचाहे क्वेश्चंस पूछ सकते हैं और आपका जो है काम वो होता जाएगा, ठीक है। अब सुनना मेरी बात को ध्यान से कि प्रॉब्लम इस बॉट में क्या है। बहुत बढ़िया बॉट है ये, कोई दिक्कत नहीं है। मैं चाहूँ तो यहाँ पर एक ऑडियो भी लगा सकता हूँ। मान लो कि मैं एक म्यूज़िक प्ले करना चाहता हूँ या फिर मैं एक ऑडियो रिकॉर्ड करके अभी यहाँ पर अपलोड करता हूँ। इनफैक्ट मैं एक काम करूँगा, ऐड कार्ड करूँगा यहाँ पर ऑडियो, और ऑडियो में मैं यहाँ पर एक ऑडियो फाइल ड्रैग करूँगा। इसका नाम होगा A I A I initializing A I, let's ask A I, ठीक है। टेक्स्ट टू एम पी थ्री कोई यूट्यूब पे, सॉरी गूगल पे देखता हूँ, शायद कोई मुझे मिल जाए टूल जिसमें मैं सिर्फ लेट्स आस्क ए आई लिखूँ, मुझे इसकी एम पी थ्री मिल जाए। क्या मैं डाउनलोड कर सकता हूँ इसकी as an M P three? Yes मैं कर सकता हूँ। अब मैं क्या करूँगा ना कि इसको ड्रैग कर दूंगा सीधा यहाँ पर। आप देखो यहाँ पर कैसे करूँगा ड्रैग में, ये अपलोड हो जाएगी एम पी थ्री और let's ask A I. And अब देखते हैं यहाँ पर कुछ भी अगर मैं पूछता हूँ इससे, लेटर से मैं इससे पूछता हूँ how did planet earth came into existence, ये प्ले करेगा कि नहीं देखेंगे अभी, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर इसको नहीं पता, ठीक है। इसने बोला what do you want to ask, ये मैंने स्टार्ट किया कन्वर्सेशन को, फिर what do you want to ask इसने बोला, तो मैं कहूँगा how did planet earth came into existence. नहीं हुआ, ये देखो,
Let's ask AI.
ठीक है। तो ये मैंने पहले अगर रखा होता तो लेट्स आस्क ए आई पहले होता प्ले। तो मैं इस तरह की ऑडियोज़ भी सेंड कर सकता हूँ, समझ लो आप लोग, ऑडियोज़ भी सेंड कर सकता हूँ यहाँ पर मैं, जो कि काफ़ी अच्छा फीचर है यार।
Let's ask AI.
तो इस तरह के काम आप लोग कर सकते हो Botpress की सहायता से। अब इसकी जो प्रॉब्लम मैंने आपको बताई थी कि इस बॉट के साथ एक प्रॉब्लम है और उसको हम सॉल्व करेंगे, और वो ये है कि जब मेरे नॉलेज बेस में कुछ है, जैसे मान लो मैं पूछता हूँ who is Jawan's producer, तो ये इसको एआई से भी पूछेगा, यानी कि एक बार मेरी कन्वर्सेशन एक्चुअली स्टार्ट करी है अभी मैंने, मुझे हाई लिख के स्टार्ट करना चाहिए, फिर जब ये पूछे what do you want to ask तब मुझे लिखना चाहिए। तो आप देखो who is Jawan's producer मैंने लिखा अगर, तो इसने मुझे बताया कि Atlee is the is the producer of movie Jawan, और ये कहाँ से इसने उठाया, ये इसने यहाँ से उठाया कहीं से, और let's ask किया है, और जवान्स प्रोड्यूसर is दिल राजू, ये एआई ने बताया, ठीक है।
Let's ask AI.
तो मैं नहीं चाहता कि एआई बताए, ठीक है, मैं ये नहीं चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ इनफैक्ट कि मैं इसको डिलीट करता हूँ लिंक को, मैं कहूँगा यार अगर मेरा नॉलेज बेस नहीं बता पाया तब एआई बताए, समझ रहे हो डिफरेंस है। तो मैं यहाँ पर एक नया स्टैंडर्ड नोट बनाऊंगा, ऐड कार्ड करूँगा और एक्सप्रेशन लिखूंगा यहाँ पर, और ये एक्सप्रेशन में से मैं ऑलवेज हटाऊंगा, ठीक है, ऑलवेज ट्रू नहीं रखना चाहता इसको मैं। मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इसको मिटाऊंगा और यहाँ पर मैं लिखूंगा टर्न, टर्न एक ऑब्जेक्ट होता है, ठीक है, और मैं यहाँ पर लिखूंगा dot knowledge agent dot responded. इसका मतलब ये होगा कि क्या नॉलेज एजेंट ने रिस्पॉन्ड किया या नहीं किया। अगर नहीं किया, मैंने नॉट लगाया कि अगर नहीं किया नॉलेज एजेंट ने रिस्पॉन्ड, तब क्या करो, तब यहाँ आ जाओ, तब यहाँ आ जाओ, वरना क्या करो, वरना एंड कर दो, ठीक है। तो आप यहाँ पर देखो कि ये इस कार्ड पे जाएगा और यहाँ पर लिख कर आ रहा है because it is not connected to another node. Okay, तो यहाँ पर हम इसका ये जो ये है इसको कनेक्ट करेंगे एंड से। एक मिनट में इसको ज़रा काटूँ। इस पर ना एक्चुअली दो ये होते हैं, एक तो होता है कि इसको आप किससे कनेक्ट करना चाहते हो और फिर इसके बाद अगर ये नहीं रिजॉल्व हुआ तब आप क्या करना चाहते हो, ठीक है। तो मैं इसको ज़रा जूम आउट करता हूँ, थोड़ा स्लोली जूम आउट करूँगा और ये चीज़ मैं कनेक्ट कर दूँगा यहाँ से, ठीक है। अब आप देखो, अब मैं दोबारा से कन्वर्सेशन को स्टार्ट करूँगा, मैं कहूँगा हाई, ठीक है, पहले हाई लिखूँगा और फिर इसके बाद मैं लिखता हूँ how did planet Earth came into existence. अब तो एआई बता देगा, लेकिन अगर मैं इससे पूछूँ who is Jawan's producer, ठीक है, और एंटर मारूँ और एक्चुअली जवान का producer Atlee and S R K दोनों है, तो कभी ऑटली बता रहा है कभी एस आर के बता रहा है, तो कंफ्यूज मत होना, ठीक है। Therefore I don't have, तो ये कह रहा है Atlee is the director of movie Jawan, praise Shahrukh Khan as a serious producer, however there is no specific mention. तो इसने मुझे बता दिया कि भाई नॉलेज बेस से आंसर आ गया। And this time A I, A I का कुछ भी रोल नहीं है यहाँ पर, ए आई ने कुछ नहीं किया, विच इज़ अ साइन कि हमारा ये काम कर रहा है ये वाला कार्ड। अब अगर मैं इससे प्लानट अर्थ वाली बात पूछूं कि how did planet Earth came into existence, ठीक है, मान लो मैं इससे पूछूं और ये कन्वर्सेशन स्टार्ट हुई and what do you want to ask, अब मैं बोलूँगा how did planet Earth came into existence, ठीक है। और अब देखना आप लोग, अब ये एआई के पास जा रहा है, नो वैलिड आंसर फाउंड, तो ये एआई के पास जा रहा है।
Let's ask AI.
और, और भी बहुत सारा के कार्ड आप इसमें यूज़ कर सकते हैं, एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स बॉट बना सकते हैं, but this is a very basic one, जिससे कि आप लोग अपने नॉलेज बेस पर क्विकली ट्रेन कर सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि एक सबसे अच्छी बात है Botpress की। तो इसको ट्राई आउट करना है यार आप लोग जाके, और जैसे ही आप इसको ट्राई आउट करोगे आप लोगों को पता चलेगा इसकी पावर्स का, और इनकी डॉक्यूमेंटेशन बहुत बढ़िया है। जितना भी मैंने अभी आपको बताया ना, I was able to read the documentation for an hour, less than an hour in fact. कुछ ही मिनटों में मैंने पढ़ी, इंजॉय करी डॉक्यूमेंटेशन, और उसके बाद मैं ये सब कर पाया। अगर आप लोग इसको डिटेल में यूज़ करना चाहते हैं, you should be able to, uh, read the documentation और Botpress डॉक्स, और आप यहाँ पर देखो कि Botpress की डॉक्यूमेंटेशन आप लोग पढ़ सकते हो और इस बॉट को, अ, बहुत अच्छी तरह से इस्तेमाल कर सकते हो। अब मैं आप लोग को इसको पब्लिश करके बताता हूँ बॉट को। मैं यहाँ पब्लिश पर क्लिक करूँगा ताकि इस बॉट को मैं पब्लिश कर पाऊँ, और ये पब्लिशिंग लिख कर आ रहा है। लेट्स वेट, वेट कर रहा हूँ इसके पब्लिश होने का, और यहाँ पर लिख कर आ रहा है बॉट पब्लिश सक्सेसफुली। अब मैं शेयर पे क्लिक करूँगा, मैं अपने बॉट को शेयर कर सकता हूँ। एंड आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि मेरा बॉट आ गया। यहाँ पर we are powered by Botpress. मैं यहाँ पर लिखूंगा हे, और मैंने यहाँ पर हे लिखा। अब देखो ये बिल्कुल रियल चैट बॉट की तरह दिख रहा है, बिल्कुल वैसे ही चल रहा है जैसे एक चैट बॉट चलता है। और ये सोच रहा है एंड फाइनली कह रहा है what do you want to ask, who is the producer of, या फिर who is the director of Jawan. मैंने पूछा इससे who is the director of Jawan movie, और क्योंकि मैंने इसको ये वेब पेज दिया हुआ है, इसको पता है कि कौन है director. The director of movie Jawan is Atlee. Wow, amazing. अब मैं इससे पूछता हूँ how did planet Earth came into existence, ठीक है। Let's wait for its answer. What do you want to ask, इसने बोला, क्योंकि दोबारा से स्टार्ट हुआ बॉट, क्योंकि हमने एंड कर दिया था, तो मैं दोबारा से पूछूंगा इसको how did planet Earth came into existence. And इसके बाद आप लोग देखना कि ये बता देगा कि भाई ये ऐसे ऐसे हुई थी प्लैनेट अर्थ, एंड ये जो ऑडियो थी लेट्स आस्क एआई, जो कि हमने डाली थी वो ऑडियो।
Let's ask AI.
तो इस तरह से आप लोग अपना बॉट बना सकते हो, बॉट बनाकर उसको पब्लिश कर सकते हो और अपने यूज़र्स को दे सकते हो ताकि वो लोग यूज़ कर पाएँ। आप इसी बॉट को एम्बेड भी कर सकते हो किसी वेबसाइट पे, जिससे कि आपके एग्जिस्टिंग वेबसाइट पे इस तरह के बॉट्स यूज़र से चैट कर पाएँ। आई होप कि आप लोगों को मज़ा आया इस पूरे एआई चैटबॉट को बनाने में, और आप लोग जो है और चीज़ें भी इस पर एक्सप्लोर कर सकते हैं। अब एक सवाल आप लोगों का जो हो सकता है वो ये है कि आप एंड क्यों कर रहे हो कन्वर्सेशन को। मैं एंड ना करके इसको दोबारा से यहाँ पर भी रख सकता हूँ, और एक कोई स्पेसिफिक चीज़ हो जब मुझे लगे कि हाँ यार यूज़र की क्वेरी आंसर हो गई है तब मैं एंड करूँ। बट आप ये सब चीज़ें एक्सप्लोर करना। मैं एक क्वेश्चन के बाद, अ, कन्वर्सेशन को एंड कर रहा हूँ, तो that should actually not concern you. और इस तरह के अच्छे अच्छे बॉट्स बनाओ, और अगर आप लोगों ने एक अच्छा बॉट बनाया तो मुझे डिस्क्रिप्शन में बनाकर दिखाओ। I would love to interact with your bot. अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video, and I will see you next time.